सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास iPhone है और आपके iPhone जो है यहाँ पर black screen दिखाता है, आपका फ़ोन ऑन नहीं हो पाता है। अगर आप अपने फ़ोन को यहाँ पर ऑन करने का ट्राई करेंगे तो वो ऑन नहीं हो पाएगा। आ, उसकी जो है आपको black screen देखने को मिल रही है, आ, वो आपको यहाँ पर जो है ऑफ मिलता है। तो आपको क्या करना है आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। आप सोचते हैं आपका मोबाइल डेड हो चुका है, आ, सिर्फ आपको black screen ही दिखाता है, उसको कैसे ऑन करेंगे आज के वीडियो में आपको डिटेल में बताऊँगा। यहाँ पर मेरे पास जो है iPhone fourteen pro max है, तो ये iPhone fourteen pro max को यहाँ पर मैं आपको करके दिखाऊंगा कैसे इसको ऑन करना है। अगर इस आपकी आपके भी iPhone की जो है स्क्रीन ब्लैक हो चुकी है तो आपको यहाँ पर सिंपल सा काम करना होगा, सिंपल से स्टेप्स को फॉलो करना होगा और आप भी जो है अपने मोबाइल को ऑन कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपको करना क्या मैं आपको बता देता हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आपको किसी भी सर्विस सेंटर में जाने की ज़रूरत नहीं है, ना फिर किसी मोबाइल शॉप में जाने की ज़रूरत है। आप इसको घर पर ही ईज़िली सॉल्व कर पाएंगे, ऑन कर पाएंगे। तो उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है आपके मोबाइल में यहाँ पर वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन बटन है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जो है यहाँ पर वॉल्यूम अप बटन, जिससे हम वॉल्यूम ज़्यादा करते हैं, उसको एक बार दबाना है, सिर्फ एक बार सिंगल बार दबाना है। Then उसके बाद यहाँ पर वॉल्यूम डाउन बटन है, जो जिससे हम वॉल्यूम कम करते हैं, उसको भी एक बार दबाना है। यहाँ पर हमने दोनों को दबा दिया है। Then उसके बाद आपको क्या करना है, जो आपका पावर ऑन ऑफ वाला बटन होता है, लॉक बटन जिसको हम बोलते हैं iPhone में, उस लॉक बटन को आपको प्रेस करना है। यहाँ पर इसको प्रेस करके रखना है गाइज। यहाँ पर तब तक प्रेस करना है जब तक ये लोगो ना आ जाए। लोगो आते ही आपको छोड़ देना है। Then उसको बाद यहाँ पर वेट करना है, आपका मोबाइल रीबूट हो जाएगा, रिस्टार्ट हो जाएगा, अपने आप ही ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पर वेट करते हैं जब तक ये ऑन नहीं होता है। तो गाइस जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरा मोबाइल ऑन हो चुका है। अगर आपका मोबाइल में भी ये प्रॉब्लम आ रही थी तो सिंपल से स्टेप्स को फॉलो करिएगा और आपका मोबाइल भी ईजिली तरीके से ऑन कर पाएंगे। सो गाइस बस आज के वीडियो में आपको यही बताना था। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.